हेलो दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता ही होगा कि आईपीएल 2000 के लिए 2023 के लिए आज ऑक्शंस हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, ऑक्शंस हो चुके हैं और काफ़ी बड़े बड़े यहाँ पर रिकॉर्ड बने हैं, जिसके बारे में आगे मैं आपको बताता जाऊंगा। लेकिन मैं आज के इस वीडियो का टॉपिक आपको सबसे पहले बता दूं दोस्तों। सबसे पहले हम आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं ऑक्शंस के बाद सभी 10 टीमें किस तरह से बनी है, यानी सभी 10 टीमों में कौन से प्लेयर आए हैं, कौन से प्लेयर नए आए हैं, कौन से प्लेयर पुराने हैं, सभी की मिलकर 25 खिलाड़ियों की जो टीम बनती है वो किस तरह से बनी है, सभी 10 टीमों के पूरे स्क्वाड में आपको दिखाने वाला हूँ। यानी IPL 2023 ऑक्शंस के बाद पूरी टीम्स किस तरह से है वो दिखाने वाला हूँ। तो इससे पहले दोस्तों आपको बता दूं कि ये वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, तो इससे पहले कि आप वीडियो में खो जाए, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर लीजिए, ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक लाता रहूं मैं। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली टीम है चेन्नई सुपर किंग्स। जी हाँ तो दोस्तों चेन्नई सुपर किंग्स ने इस बार देख सकते हैं सबसे महंगे खिलाड़ी के रूप में खरीदा है जो है इंग्लैंड के टेस्ट कप्तान ऑलराउंडर बल्लेबाज बेन स्टोक्स को। जी हाँ दोस्तों, वैसे तो आईपीएल के सबसे महंगे खिलाड़ी कौन है वो आगे जरूर मैं आपको बताऊंगा, लेकिन चेन्नई ने सबसे महंगे खिलाड़ी है उनके लिए आप 16.25 करोड़ में खरीदा है, वो है बेन स्टोक्स। तो सबसे पहले इनका सबसे बड़ा प्लेयर यही रहा है और काफ़ी बड़ा प्लेयर है, हम सबको पता है, काफ़ी फ़ायदा होने वाला है इनकी वजह से। लेकिन इसके अलावा उन्होंने अजिंक्य रहाणे को सिर्फ 50 लाख बेस प्राइस में खरीद लिया, उसके बाद शेख रशीद को उन्होंने 20 लाख में खरीद लिया, निशांत सिंधु को 60 लाख में खरीद लिया, काइल जेमिनसन एक अच्छा प्लेयर उनको 1 करोड़ बेस प्राइस में मिल गया, अजय मंडल को 20 लाख में खरीद लिया, भगत वर्मा को 20 लाख में उन्होंने खरीद लिया। इससे पहले उन्होंने रिटर्न किए खिलाड़ी की अगर बात करें तो महेंद्र सिंह धोनी ऑफकोर्स कप्तान, रविंद्र जडेजा, ड्वेन कॉनवे, उसके बाद Moeen Ali, Ruturaj Gaikwad, Shivam Dube, Ambati Rayudu, Rajvardhan Hangargekar, Mitchell Santner, मथी Matheesha Pathirana, Shubhranshu Senapati, Tushar Deshpande, Dwaine Pretorius, Maheesh Theekshana, Prashant Solanki, Deepak Chahar, Mukesh Choudhary और सिमरनजीत सिंह। तो ऑलरेडी उनके अगर ये प्लेयर नहीं भी खरीदते तो उनकी टीम काफ़ी मजबूत लग रही है दोस्तों। अगर आप देखेंगे तो आप बात करते हैं अगली टीम की, तो वो है दिल्ली कैपिटल्स। दिल्ली कैपिटल्स की अगर बात कर ले तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों डीसी ने सबसे ज़्यादा पैसे दिए हैं मुकेश कुमार जो तेज गेंदबाज है उनको, उन्होंने सबसे ज़्यादा पैसे दिए हैं 5.5 करोड़। जी हाँ दोस्तों, मुकेश ने घरेलू क्रिकेट में काफ़ी अच्छी छाप छोड़ी है, तो काफ़ी अच्छे फॉर्म में, इसी वजह से उनको उन, उन्होंने इतनी मोटी रकम दी है। उसके बाद उन्होंने सबसे अधिक रकम जो अफ्रीका के रायली रोसो है इनको दी है छः पॉइंट चार पॉइंट छः करोड़ रुपए देकर इनको उन्होंने खरीद लिया है। रोसो काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी कर लेते हैं और काफ़ी अच्छे स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर उनको उन्होंने अपने टीम में जगह दी है। तो दिल्ली की बात और बात करें तो मनीष पांडे जो भारत के काफ़ी अच्छे प्लेयर है, उनको सिर्फ 2.4 करोड़ में ये मिल गए दोस्तों, तो वहाँ पर उनको भी उन्होंने खरीद लिया। यानी कि यानी अभी तक इनकी जो मिडल ऑर्डर है ना दोस्तों थोड़ी कमज़ोर लग रहे थे, लेकिन अब इन दोनों के आने के वजह से मुझे लगता है थोड़ी कमज़ोर ये मिडल ऑर्डर काफ़ी अच्छी हो जाएगी। बात करते हैं आगे तो इंग्लैंड के क्रिकेटर फिल सॉल्ट को इन्होंने दो करोड़ बेस्ट प्राइस में खरीद लिया। आ, मेरे ख्याल से कीपर भी है, एक ऑप्शन उनको यहाँ पे मिल गया है। उसके बाद दिल्ली ने अनुभवी भारतीय तेज गेंदबाज ईशांत शर्मा जो काफ़ी दिनों से अनसोल्ड जा रहे थे उनको भी उनके बेस्ट प्राइस 50 लाख में खरीद लिया। तो अब इस बार ईशांत शर्मा अगर धमाका करते हैं तो आगे उनका करियर और भी अच्छा हो सकता है। अब बात करते हैं कि दिल्ली के रिटेन खिलाड़ियों के बारे में। ऋषभ पंत कप्तान है, David Warner, Prithvi Shaw, Ripal Patel, Rovman Powell, Sarfaraz Khan and Nortje, Chetan Sakariya, Kamlesh Nagarkoti, Khaleel Ahmed, Lungi Ngidi, Mustafizur Rahman, Aman Khan, Yash Dhull, Praveen Dubey, Vicky Ostwal, Mitchell Marsh, Lalit Yadav, Axar Patel, Kuldeep Yadav. यानी कि यानी कि इनकी गेंदबाजी काफ़ी मजबूत है दोस्तों, चाहे वो फास्ट गेंदबाजी हो चाहे इनकी स्पिन गेंदबाजी हो, काफ़ी खतरनाक गेंदबाजी इनकी लग रही है। अब चलते हैं अगली टीम पर, तो वो रहेगी गुजरात जायंट्स। इनकी अगर बात करें तो इन्होंने इस बार किस किस को खरीदा वो सबसे पहले देख लेते हैं। इन्होंने भारत के तेज उभरते हुए गेंदबाज शिवम मावी को 6 करोड़ रुपए दिए थे। वही उन्होंने आयरलैंड के जो तेज गेंदबाज है जो जोशुआ लिटल को उन्होंने चार पॉइंट चालीस करोड़ में खरीदा। उसके बाद लिटल को ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में हैट्रिक लिए थे उन अभी कुछ ही दिनों पहले, उनकी काफ़ी तारीफ हुई थी इसकी वजह से। उसी के बाद उन्होंने न्यूजीलैंड के कप्तान, जी हाँ दोस्तों न्यूजीलैंड के अनुभवी कप्तान, एक्सपीरियंस कप्तान मैं कहूँगा केन विलियमसन को उन्होंने दो करोड़ में सिर्फ और सिर्फ दो करोड़ में खरीदा था। आपको बता दूं लास्ट ईयर सनराइजर्स ने इन्हें साढ़ा साढ़े बारह करोड़ में रिटेन किया था, लेकिन उनकी टीम काफ़ी खराब परफॉर्मेंस करने की वजह से उन्होंने उनको रिलीज कर दिया। फ्रेंच अगर बात करें तो के एस भरत को उन्होंने 1.2 करोड़ में खरीदा। उसके बाद ओडियन स्मिथ को, मोहित शर्मा को 50-50 लाख बेस प्राइस में खरीद लिया। उर्विल पटेल को 20 लाख रुपए में उन्होंने खरीद लिया। तो इनको चाहे विलियमसन हो, ओडियन स्मिथ हो, मोहित शर्मा हो, काफ़ी बड़े बड़े और अच्छे प्लेयर इनको काफ़ी सस्ते में मिल गए, जो कि इनको काफ़ी फायदेमंद साबित होने वाले हैं। उनके रिटर्न अगर लिस्ट देखी जाए तो हार्दिक पांड्या कप्तान, Shubman Gill, David Miller, Abhinav Manohar, Sai Sudharsan, Wriddhiman Saha, Vijay Shankar, Mohammed Shami, Alzarri Joseph, Yash Dayal, Pradeep Sangwan, Jayant Yadav, Darshan Nalkande, R Sai Kishore, Noor Ahmad, Matthew Wade, Rashid Khan, Rahul Tewatia. तो काफ़ी मजबूत टीम है दोस्तों। इसी वजह से लास्ट साल इन्होंने अपने अपने नाम की थी आईपीएल की ट्रॉफी, मतलब चैंपियन रहे हैं ये लास्ट ईयर दोस्तों। अब बात करते हैं मुंबई इंडियंस की टीम किस तरह से रहेगी ऑक्शंस के बाद। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर बात करें, यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको इनके रिटेन खिलाड़ी बता देता हूँ। तो आकाश माधवाल, अर्जुन तेंदुलकर, डी ब्रेसवी ब्रेविस, उसके बाद ऋतिक शौकीन, ईशान किशन, जे जे Behrendorff, Jasprit Bumrah, Jofra Archer, Kumar Kartikeya Singh, उसके बाद मोहम्मद अरशद खान, तिलक वर्मा, रणदीप सिंह, रोहित शर्मा, सूर्यकुमार यादव, टिम डेविड और टी ट्रप्स। तो इस तरह से थी उनकी पहले की टीम। अब उन्होंने जो आज के प्लेयर खरीदे हैं इसमें सबसे महंगे खिलाड़ियों में नंबर दो पर आते हैं कैमरॉन ग्रीन, जिनको उन्होंने खरीदा है साढ़े सत्रह करोड़ में। जी हाँ दोस्तों, साढ़े सत्रह करोड़ देकर इस खिलाड़ी को उन्होंने अपने नाम किया। हालांकि अभी तक आईपीएल का एक्सपीरियंस इनके साथ नहीं है, हालांकि परफॉर्मेंस अगर देखा तो काफ़ी अच्छा रहता है इनका। कुछ ही मैचेस में इन्होंने काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी भी की है, 140 से ज़्यादा का स्पीड रख सकते हैं, कहीं पे भी बल्लेबाजी कर सकते हैं कौन से भी पोजीशन पर, लेकिन काफ़ी ज़्यादा स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी कर सकते हैं, तो इसीलिए इन्होंने साढ़े सत्रह करोड़ में इनको खरीदा। उसके बाद जाय रिचर्डसन डेढ़ करोड़ में, पीयूष चावला काफ़ी दिनों से अनसोल्ड जा रहे थे तो इनको पचास लाख बेस्ट प्राइस में खरीद लिया। जे जेनसन को इन्होंने जो अफ्रीका के जेनसन है उनके भाई है, बीस लाख में खरीद लिया। विष्णु विनोद बीस लाख, शम्स मुलानी बीस लाख, वधेरा बीस लाख, राघव गोयल बीस लाख। तो इस तरह से उनकी पूरी टीम काफ़ी अच्छी लग रही है। अब थोड़ी लग रही है कि ये मुंबई की टीम है, इससे पहले काफ़ी मुझे लग रहा था काफ़ी कमज़ोर बना ली है उन्होंने अपनी टीम को, लेकिन अब थोड़ा लग रहा है कि इनकी टीम भी अब वापस टीम कमबैक कर सकती है। बात कर लेते हैं अगली टीम की, वो है कोलकाता नाइट राइडर्स की। तो यहाँ पे कोलकाता नाइट राइडर्स की बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको रिटेन किए खिलाड़ी के बारे में बात करता हूँ, तो वो है Andre Russell, Varun Chakravarthy, Venkatesh Iyer, Sunil Narine, Shreyas Iyer, Rinku Singh, Nitish Rana, Anukul Roy, Lockie Ferguson, Tim Southee, Shardul Thakur, Umesh Yadav, Rahmanullah Gurbaz और हर्षित राणा। तो यहाँ पर इन्होंने कुछ प्लेयरों को ट्रेंड भी किया था, मतलब दूसरी टीमों से सीधे इन्होंने बाय कर लिया था, जिसमें मेरे ख्याल से लॉकी फर्ग्यूसन एक है, शार्दुल ठाकुर भी है और शायद मुझे लगता है कि रहमतुल्लाह गुरबाज भी एक है। तो काफ़ी बढ़िया टीम है ऑलरेडी उनकी, लेकिन आज उन्होंने जो खरीदे वो प्लेयर भी अभी देख लेते हैं। वैभव अरोड़ा साठ लाख रुपए, एन जगदीशन, जी हाँ दोस्तों काफ़ी अच्छे फॉर्म में, आप सबको याद ही होगा कि कुछ ही दिनों पहले उन्होंने ओडीआई में 200 किए थे, जिसमें सबसे बड़ा स्कोर उन्होंने उनकी टीम ने उनकी वजह से खड़ा किया था। इनको 90 लाख में मिल मिल गई है। सु, सुयश शर्मा 20 लाख, डेविड विजे इनको सिर्फ 1 करोड़ में मिल गए, ये भी काफ़ी अच्छा ऑलराउंडर है। इसके बाद खिजोलिया 20 लाख में, लिट्टल दास और बांग्लादेश के सब हम सब जानते हैं, इनको 50 लाख में मिल गए। मनदीप सिंह को 50 लाख, शाकिबुल हसन पहले तो इनकी बोली नहीं लगी थी, लेकिन बाद में इनके एक बार फिर से ऑक्शंस हुए जिसमें इनको इन्होंने कोलकाता नाइट राइडर्स ने फिर से 1.5 करोड़ में खरीद लिया। अब बात करते हैं अगले टीम की, तो वो है सनराइजर्स हैदराबाद। और पिछली साल काफ़ी ख़राब परफॉर्मेंस रहा था, लेकिन इन्होंने काफ़ी प्लेयरों को छोड़ दिया था, लेकिन आज फिर से इन्होंने काफ़ी ज़बरदस्त खरीदारी की है। सबसे पहले तो बात करें तो इन्होंने इंग्लैंड के हैरी ब्रुक को तेरह पॉइंट पच्चीस, जी हाँ दोस्तों तेरह पॉइंट पच्चीस करोड़ में खरीद लिया। ब्रुक काफ़ी शानदार फॉर्म में चल रहे हैं, इसी वजह से शायद उन्होंने इनको खरीद लिया है। उसके बाद पंजाब किंग्स के पूर्व कप्तान मयंक अग्रवाल उनको भी रिटेन नहीं किया था तो उनको उन्होंने खरीद लिया 8.25 करोड़ में। उसके बाद हेनरिक क्लासेन को उन्होंने 5.25 करोड़ में खरीद लिया। इसके अलावा उन्होंने आदिल रशीद को 2 करोड़ में इंग्लैंड के स्पिन गेंदबाज है मयंक मार्कंडे को उन्होंने 50 लाख रुपए में खरीदा। विव्रांत शर्मा को 2.6 करोड़ में खरीद लिया। समर्थ व्यास को 20 लाख में, संवीर सिंह को 20 लाख रुपए में, उपेंद्र यादव 25 लाख, मयंक डागर 1.8 करोड़ में, नीतीश कुमार रेड्डी 20 लाख में, असील हुसैन 1 करोड़ में और अनमोलप्रीत सिंह 20 लाख रुपए में। तो इन्होंने खरीदारी काफ़ी अच्छी की है, लेकिन कुछ ही प्लेयर ऐसे हैं जो कि कहा मतलब अच्छे खासे है, उनको एक्सपीरियंस है, लेकिन कुछ प्लेयर ऐसे उन्होंने काफ़ी ज़्यादा ऐसे प्लेयर खरीद लिए हैं दोस्तों जो कि काफ़ी कम एक्सपीरियंस वाले हैं। तो ये बात बताने के पीछे यही रीज़न है दोस्तों, इनको इनकी टीम फिर से बिल्ड करनी पड़ने वाली है। मुझे लगता है कि इनकी टीम अब अगले साल जो खेलेंगी तो यहाँ पे इनकी टीम बिल्ड होगी, तब जाके इनको अगले एक दो साल में मुझे लगता है कि इसका मुनाफा हो सकता है, क्योंकि काफ़ी प्लेयर है जो कि अभी तक काफ़ी कम एक्सपीरियंस वाले हैं, तो इसीलिए यहाँ पर ये टीम बनना काफ़ी मुश्किल है। तो एक, एक या दो साल मुझे लगता है लगने वाले हैं। अब बात करते हैं इनके रिटेन प्लेयरों की लिस्ट की, तो ये काफ़ी छोटी है, लेकिन भुवनेश्वर कुमार, उमरान मलिक काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर दोनों गेंदबाज है, Aiden Markram, Abdul Samad, Rahul Tripathi, Glenn Phillips, Abhishek Sharma, Marco Jansen, जैसे कि मैंने आपको बताया था इनके भाई अभी कुछ देर पहले बोला था, वो भी आए हैं अब आईपीएल में, वॉशिंगटन सुंदर, टी नटराजन, फजलहक फारूकी और कार्तिक त्यागी। तो रिटर्न किए हुए खिलाड़ी काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन मुझे थोड़ा डाउट है कि इनकी अगली भी आईपीएल इतनी अच्छी जाने वाली नहीं है। अब बात करते हैं अगली टीम की, तो अगली टीम हमारी रहेगी दोस्तों पंजाब, जी हाँ दोस्तों पंजाब किंग्स हमारी अगली टीम है और इनके हमें रिटेन खिलाड़ी और आज जो खरीदे हुए खिलाड़ी इनके मिलके जो टीम बनी है उसके बारे में बात करना है। तो सबसे पहले रिटेन खिलाड़ियों के बारे में बात कर लेते हैं। अर्शदीप सिंह है, शिखर धवन जिनको उन्होंने कप्तान घोषित कर दिया है, कगिसो रबाडा है, बल Baltej Singh, Liam Livingstone, Raj Bawa, Jonny Bairstow, Bhanuka Rajapaksa, Rishi Dhawan, Prabhsimran Singh, Nathan Ellis, Jitesh Sharma, Rahul Chahar, Shahrukh Khan, Atharva Taide और हरप्रीत ब्रार। इस तरह से उनकी टीम थी। अच्छी खासी टीम है दोस्तों।
लेकिन फिर भी थोड़ी कमज़ोर लग रहे थे, जिसे आज खरीदने, खरीदारी करने के बाद काफ़ी मजबूत लगने वाली है। जैसे कि आपको बता चुका हूँ, बता, बता दूँ कि आईपीएल के इतिहास में सबसे ज़्यादा महंगा महंगा खिलाड़ी उन्होंने आज बाय किया है। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने सैम करन को 18.50 करोड़ में 50 करोड़ रुपए देकर खरीदा है दोस्तों, जो कि आईपीएल अब तक के आईपीएल के हिस्ट्री है, हिस्ट्री हो चुके हैं कि सबसे ज़्यादा पैसे इन्होंने इनको इन्होंने दिए हैं और ख़रीदा है। उसके बाद जिम्बाब्वे के जो ऑलराउंडर है सिकंदर सिकंदर रजा को 50 लाख में ख़रीदा, हरमप्रीत सिंह भाटिया को 40 लाख में, उसके बाद कवेरप्पा को 20 लाख, मोहित राठी को 20 लाख और शिवम सिंह को 20 लाख। तो कुल मिला के ऑलरेडी उनकी टीम अच्छी खासी थी, लेकिन उन्होंने कुछ अच्छे खिलाड़ी यहाँ पर बाय कर लिए, जिससे इनकी टीम और भी ज़्यादा मजबूत लग रही है। अब चलते हैं अगली टीम पर। तो अगली टीम हमारी रहेगी रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर। जी हाँ दोस्तों, रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बारे में अभी हम बात करने वाले कि इसको रिटेन रखा था और आज के पूरे ऑप्शंस में उन्होंने किस किन को खरीदा है। तो यहाँ पे सबसे पहले रिटर्न रिटर्न खिलाड़ियों की बात करें तो आकाशदीप है, विराट कोहली है, ग्लेन मैक्सवेल है, मोहम्मद सिराज है, फाफ डुप्लेसिस जो कप्तान है, Wanindu Hasaranga Hasaranga, David Willey, Karan Sharma, Harshal Patel, Dinesh Karthik, Mahipal Lomror, Josh Hazlewood, Phil Allen, Suyash Prabhudessai, Anuj Rawat, Siddharth Kaul, Shahbaz Ahmed और रजत पाटीदार। इसके बाद अगर बात करें तो इन्होंने आज जो जो खिलाड़ी खरीदे हैं उनके बारे में अगर बात करें तो इंग्लैंड के आर टॉपली को इन्होंने एक पॉइंट नब्बे करोड़ में खरीदा, हिमांशु शर्मा को 20 लाख में खरीदा, Will Jacks को तीन पॉइंट बीस करोड़ रुपए उन्होंने दिए, मनोज भांडेज को 20 लाख रुपए में खरीदा, राजन कुमार को 70 लाख में खरीदा, अविनाश सिंह को 60 लाख और सोनू यादव 20 लाख। तो इस तरह से उन्होंने खरीदारी की अगर बोले बोला जाए तो यहाँ पे उनकी खरीदारी में सिर्फ नाम मतलब कहने जैसा आर टॉपली ही है जिनको उन्होंने एक पॉइंट नब्बे करोड़ में खरीदा। बाकी तो उनकी पुरानी टीम ही मुझे लगता है पुरानी टीम में से ही दस या ग्यारह खिलाड़ी हमें खेलते नजर आ सकते हैं। अब बात करते हैं अगली टीम की, तो जो है राजस्थान रॉयल्स। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान रॉयल्स का पूरा स्क्वाड हम देखने वाले आफ्टर ऑक्शंस। सबसे पहले रिटेन खिलाड़ियों की बात करें, संजू सैमसंग है, जॉस बटलर है, यशस्वी जायसवाल है, Ravichandran Ashwin, Trent Boult, Shimron Hetmyer, Devdutt Padikkal, Kuldeep Yadav, Navdeep Saini, KC Cariappa, Prasidh Krishna, Kuldeep Sen, Yuzvendra Chahal, Riyan Parag, McCoy और ध्रुव जुरेल। इस तरह से उन्होंने यहाँ पर रिटेन किए थे। और आज जो खरीदा वो भी काफ़ी अच्छी खरीदारी की है, देख सकते हैं। जेसन होल्डर को उन्होंने पाँच पॉइंट पिचहत्तर करोड़ में खरीदा, डी फेरीरा को उन्होंने पचास लाख में खरीदा, कुणाल सिंह राठौड़ को बीस लाख में खरीदा, एडम जंपा काफ़ी ज़बरदस्त गेंदबाजी कर रहे हैं, काफ़ी अच्छे फॉर्म में, डेढ़ करोड़ में इनको मिल गए। के एम आसिफ इनको तीस लाख में मिल गए, मुरुगन अश्विन इनको बीस लाख में मिल गए, आकाश वशिष्ठ बीस लाख, अब्दुल वासित बीस लाख और जो रूट को उन्होंने खरीद लिया है। मिडल ऑर्डर में ये बल्लेबाज काम आ सकता है, सिर्फ एक करोड़ बेस प्राइस में उन्होंने उनको खरीद लिया है। अब बात करते हैं हमारी जो अगली टीम है वो है लखनऊ सुपर जायंट, जो आखिरी टीम है हमारी।
तो अब इनके बारे में बात कर लेते हैं। तो इन्होंने रिटेन खिलाड़ी कौन से हैं उस, उसके बारे में और आज के इसमें ऑक्शंस में उन्होंने किन किन को खरीदा उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं उन्होंने आज किस तरह से खरीदारी की। सबसे बड़ा सरप्राइज यहाँ पर इनके टीम से है दोस्तों, क्योंकि लास्ट सीजन में फेल होने वाले निकोलस पूरन को इन्होंने 16 करोड़ रुपए, जी हाँ दोस्तों 16 करोड़ रुपए दिए, यानी 16 करोड़ में खरीदा उनको और अपनी टीम में यहाँ पर लिया लखनऊ सुपर जायंट्स ने। आ, मुझे लगता नहीं कि इनको ज़रूरत थी, लेकिन इतने पैसे देकर खरीदने की मुझे नहीं लगता कि कोई ज़रूरत थी। तो अगर बात करें तो इन्होंने एल एच जी डेनियल को, डेनियल सैम के लिए 75 लाख, जबकि जयदेव उनादकट को, रोमियो शेफर्ड, नवीन उल हक, अमित मिश्रा, इन सबको उन्होंने सिर्फ 50-50 लाख रुपए में खरीद लिया। यश ठाकुर को 45 लाख, प्रेरक मार्कंड, स्वप्निल सिंह और युद्धवीर चरक को 20-20 लाख रुपए में इन्होंने खरीद लिया। तो कुल मिला के ठीक ठाक खरीदारी कहूँगा मैं, काफ़ी अच्छी भी नहीं कहूँगा और काफ़ी ख़राब भी नहीं करूँगा कहूँगा। बात करें तो इनके रिटेन खिलाड़ियों की लिस्ट अगर देखें तो के एल राहुल है कप्तान, मार्कस स्टोइनिस, आयुष बदोनी काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया था लास्ट सीजन में, करण शर्मा है, मनन वोहरा है, मार्क वुड है, क्विंटन डिकॉक है, कृष्णप्पा गौतम है, दीपक, दीपक हुड्डा है, उसके बाद काइल मेयर है, कृणाल पांड्या है, मोहसिन खान है, मयंक यादव है, रवि बिश्नोई है और आवेश खान है। तो इनकी ऑलरेडी काफ़ी अच्छी टीम थी, लेकिन इनको बैकअप के रूप में इन्होंने कुछ जो खिलाड़ी खरीदे वो इतने मजबूत मुझे लग नहीं रहे। लेकिन देखते हैं अगले सीज़न में अगर कोई बड़ा खिलाड़ी बन के भी उभर सकता है, ऐसा तो नहीं कि छोटे खिलाड़ी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर सकते, तो हो सकता है एक अच्छा खिलाड़ी ही उनके लिए काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर सके। तो इस तरह से थे सभी 10 जो प्लेयर हमारे आईपीएल की टीमें थी उन सबकी ऑक्शंस, IPL 2023 के ऑक्शन के बाद की टीम, टीमें आपको मैंने बता दी। After auction to IPL 2023 all squads मैंने आपको दिखा दिए। I hope आपको मेरी ये सब मेहनत अगर आपको अच्छी लगी हो, वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो इसे आप ज़रूर लाइक कर देंगे, और अगर इसी तरह की कुछ जानकारी अगर आपको चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, और तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय.